रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जे मातादी स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में या समय जिनका भी बड़े है या फिर मैरेज अन्वर्शरी है उन्हें हमारे और से धेर सारी सुब काम नाएं आप दिन लुगों ने राच्चोगों ने तरक्की करें दोस्तों आये यहां जानते हैं किन राच्चोष के जातकों को लाब होगा और किनें मिलेगी खुस-क़बरी आज आज भगवान स्री लक्षमी नारायन जी के किर्पः कीन राज़ी जातकों पर होगी और कैसा रहेगा आज का दिन आएए यहां जानती हैं गुरुवार दस जुन दो होजर 21 को आपका दैनिक राज़ी फल कैसा रहेगा किन्हें मिलेगी सफलता और कौन से जातक रहेंगे दिक्कत में आईए यहां जानते हैं और आज आपकी गरहों की स्थिति कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन सभी का असर आपके रासी पर क्या होगी चलिए हम पूरी विस्तार से जानेंगे आप इस वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें जिने वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं आप जरूर देखिएगा आपको काफी अच्छा लगेगा चलिए विडियो शुरू करने से पहले जान लेते हैं आज के पंचांग के वारे में आप से छोटा सा रिक्वेश्ट है कि अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके हम से जुड़ जाए ताकि आपके राज़ी से जुड़ी सभी महतपुन जानकारियां आपको समय समय पर मिलती रहे 10 जुन 2021 दिन आज गुरुवार का है और जेश्ट मास के क्रिश्न पक्ष की अमावश्यति थी बन रही है यहां साम के 4 बच कर 22 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांत सुकल पक्ष की परती पदाति थी प्रारम हो जाएगी और नक्षटर रहेगी रोहणी यहां सुभा के 11 बच कर 44 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांत मिलिक सिर्शा नक्षटर प्रारम हो जाएगी योग की वात करें तो ध्रिती नामक योग बन रही है यहां सुभा के 7 बच कर 48 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांत सूल नामक योग प्रारम हो जाएगी आज का सूरी उदे का समय यहां सुभा के 5 बच कर 44 मिनट पर होगा और सुर्यास्त होगा ठीक साम के 7 बच कर 8 मिनट पर और सूरी रासी रहेगा ब्रिसब रासी और चंद्रमा आज ब्रिसब रासी इसके उपरांत मिथुन रासी पर संचार करेगा जो कि यह ठीक रातरी के 1 बच कर 10 मिनट तक चलता रहेगा अर्थाद आज के दिन का सुभ समय यह सुभा के 11 बच कर 69 मिनट से ठीक 2 पहर 12 बच कर 53 मिनट तक चलता रहेगा और आज का राहुकाल का समय रहेगा ठीक 2 पहर 2 बच कर 6 मिनट से लेकर ठीक साम के 3 बच कर 46 मिनट तक याद रखिएगा दोस्तों राहुकाल के समय किसी भी तरह के महतपून और सुब कारी का आप सुरुवात बिल्कुल भी ना करें आने था आपके कारी में बीगन बाधाएं आ सकती है चलिए जानते हैं आपके देनिक रासी फल जी हां हम आपके देनिक रासी फल की बात कर रहे हैं मिथुन रासी जातकों को आज से मताना चाहेंगे सितारे आज आपके बता रहे हैं कि आर्थिक मामलों में सुधार और कुछ वैपारी यात्राओं की योग बन रहे हैं और कामों में सफलता मिलेगी आज के दिन हम आपको बता दें यह समें परभावसाली एवं महतपोर्न व्यक्तियों से आपका मिलना होगा और इससे आपको फाइदा भी होगा हम आपको दादें यह समें लाप्रत सोधी हाथ लगेंगी और जीवन शाथी तथा परिवार के साथ आनंदाई समय वितेगा आप अपनी या संतान की सिक्षा को लेकर कुछ हद तक चिंतित रह सकती हैं और आज आपका स्वास्त कुछ नरम गरम रह सकता है हम आपको बताना चाहेंगे आपको महनत के अनुसार फल मिलने की संभावना है और अपने भागी के भरोस से नौ बेठे रहें आन्य था आपको कुछ नहीं मिलेगा हम आपको बता दें परिवार के बुजर्गों की सलावा उनका आसिरवाद जरूर ले कहीं लंबी दूरी यात्रा पर आप जा सकते हैं हम आपको बता दें आपको आलसी को त्याग ना होगा और अपनी जीवन शैली और आपका समाजिक दाइरा दोनों ही निरंतर अच्छी हो रहे हम आपको बताना चाहेंगे आपके पार्टनर के साथ इन बदलती हुई परिस्थितियों में संतूलन बनाई रखना होगा जी हम और संतूलन बनाई रखना थोड़ा कठिन लग सकता ह है लेकिन बाद में आपको इसका अच्छा मिलेगा हम आपको उता दें परिवार की सदół करूभी इसी बात का मतभेट पैदा हो सकता है और यहसे में कारोबारी सोदे के पूरे कर सकते हैं हम आपको उता दे, यहां समय शास की मामले आगे वड़ेंगे, और पैत्रिक संपती में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकती है, जी हां, हम आपको उता दे, और आज के दिन आपको अपने दफ्तर में सहयोगिकों से मदद मिल सकती है, जी हाँ और आपको मदद चाहिए तो आप हिच किच येगा मत दिल खोल कर मदद मांगने में आगे रहेगा आपका सुबरंग पीला है और भाग्य अंक तीन और छे रहेगा आप भगवान श्री लक्ष्मी नारायन जी का सचे भग है तो आप सचे मंद से वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय स्री लक्ष्मी नारायन जरूर लिख दे धन्यवाद आपका दिन शुब रहे